Hey crypto fans, welcome to Bitcoin Battalion YouTube channel, जहां पर हम क्रिप्टो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में चर्चा करते हैं। और आज हम बात करेंगे bluzelle के बारे में। और यहाँ पर हम जानेंगे ये कैसे काम करता है, ये क्या है, ये कैसे कौन सा प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो पहले जानते हैं what is Bluzelle. Bluzelle एक decentralized oracle है, ओरेकल है जिसको बैक कर रहा है कॉस्मोस ब्लॉकचेन। आपको नहीं पता अगर कॉस्मोस ब्लॉकचेन एक इनोवेटिव ब्लॉकचेन है जिसका ऊपर bluzelle बनाया गया है, और इसी के वजह से, कॉस्मोस की वजह से bluzelle can process ten thousand T P S per second, ten thousand transaction per second को bluzelle प्रोसेस कर सकता है। तो क्या समझे, bluzelle एक decentralized oracle है जो पावर्ड बाय कॉस्मोस ब्लॉकचेन है और इसी के वजह से टेन थाउजेंड ट्रांजैक्शन पर सेकेंड को प्रोसेस कर सकता है। तो bluzelle काम कैसे करता है? तो आप अगर जानते हो, अगर गूगल के सर्वर को अगर आप देखोगे, गूगल के सर्वर को आप देखोगे तो वहाँ पर एक सेंट्रलाइज सर्वर है, सेंट्रलाइज सर्वर है, ठीक है, जहाँ पर सारा डाटा जाके स्टोर होता है, हर जगह से डाटा वहाँ पे जाके स्टोर होता है। लेकिन अगर आप देखोगे bluzelle को, वो क्या करेगा, जितने भी छोटे-छोटे डिवाइस है, मोबाइल्स, कंप्यूटर, गेम कंसोल, उसमें जितने भी फ्री स्पेस होते हैं उन सबको कनेक्ट कर देता है। अगर आप चाहो आपके मोबाइल में फ्री स्पेस है तो आप भी नोड सेट कर सकते हो bluzelle में, ठीक है। तो वो क्या करेगा, आपके पास मान के चलो वन जी बी है, ठीक है, तो इसके पास वन जी बी है, इसके पास वन जी बी है, इसके पास टू जी बी है, इसके पास थ्री जी बी है, इसके पास फाइव जी बी है, ऐसा करके सबके पास कुछ ना कुछ स्पेस खाली रहता है। तो bluzelle क्या करता है, इन सबको कनेक्ट करता है, करके एक बड़ा सा सर्वर बनाता है जो कि decentralized सर्वर है।
ठीक है, तो यहाँ पर अभी जो डाटा होगा bluzelle के माध्यम से यहाँ पर इन नोड में जाके स्टोर होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल में एक ही जगह स्टोर हो रहा है, लेकिन bluzelle में बहुत सारे नोड्स में जाके स्टोर होता है। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा कि जो नोड्स यहाँ पर रन कर रहे हैं, शायद ये आपका अगर नोड है तो आप जो स्टोर के लिए अपना स्पेस यहाँ पर रेंट पे लगा रहे हो, तो इसके बदले में इस जो रेंट आपने लगाया आपको कुछ bluzelle की टोकन मिलेंगे, और जो लोग उसको रेंट पे लेंगे वो bluzelle के टोकन के माध्यम से रेंट पे लेंगे। तो ये इसका बिजनेस प्लान है। तो अगर आप चाहते हो आपके लैपटॉप में स्पेस है, आपके कंप्यूटर में स्पेस है, आपके गेमिंग कंसोल में स्पेस है, तो आप एक bluzelle नोड सेटअप कर सकते हो। ठीक है, तो ये कौन सा प्रॉब्लम को अभी सॉल्व करता है? तो पहला प्रॉब्लम है जो डिसेंट्रलाइज है सिस्टम है, उसी के वजह से पहला तो आप censorship से बचोगे, दूसरा सिक्योरिटी, तीसरा स्पीड, चौथा चेप, आपको सस्ता पड़ेगा। आप अगर डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो bluzelle का, तो आपको सस्ता पड़ेगा अपना डाटा को स्टोर करने के लिए। ठीक है, ये सब प्रॉब्लम को bluzelle सॉल्व करता है। अगर आप आ, कुछ फाइनेंशियल एप्लीकेशन बनाने जा रहे हो तो अगर आप bluzelle की यूज करके अपना जो एप्लीकेशन का डाटाबेस है उसको स्टोर करते हो, तो अगर कोई हैकर अपना फाइनेंशियल डाटा आपके जो एप्लीकेशन में वो एप्लीकेशन में है वो अगर चाहेगा उसको चोरी करने के लिए, तो उसको बहुत ही प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। वो आसानी से हैक नहीं कर सकता, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है हैक करना। फिर सेंसर, कोई चाहता है कि आपके जो डाटा है आपके पास जो जो भी है उसको सेंसर करना, तो वो नहीं कर सकेंगे। उसके बाद स्पीड होगा, उसके बाद जो स्पीड के बाद जो होता है चीप, आपको बहुत ही सस्ता पड़ेगा अगर आप सेंट्रलाइज सर्वर यूज करते हो। तो पहले देखो सेंट्रलाइज सर्वर में क्या होता है कि सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर होता है, एक ही जगह पर सब डाटा है, अगर वो ही हैक हो गया तो आप सारा का सारा डाटा खो सकते हो। लेकिन डिसेंट्रलाइज सर्वर में वो क्या होगा कि आपका डाटा जो डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया। अभी अगर कोई एक दो तीन चार नोड हैक हो जाते हैं तो तब भी आपका डाटा सेफ ही रहेगा। तो यही फ़ायदा है डिसेंट्रलाइज को यूज करना का। तो bluzelle का यूज केस कहाँ कहाँ हो सकता है, यूज केस क्या है bluzelle का? तो bluzelle को यूज करके आप क्लाउड गेमिंग कर सकते हो। आपका जो गेम है वो आपको कंप्यूटर में सेव करने के लिए कोई जो आवश्यकता नहीं, आप क्लाउड गेमिंग कर सकते हो। पहला। दूसरा है अपना फाइनेंशियल टूल जितने भी हैं उनको सिक्योर करने के लिए आप bluzelle को उनको डेवलप कर सकते हो। तीसरा, आप अपना डाटा को वहाँ पे स्टोर कर सकते हो सिक्योर के लिए। तो ये बहुत सारे यूज केस हैं। और bluzelle की जो अगर आप जानना चाहते हो ये डीप में कैसे काम करता है, आप नोड कैसे रन करोगे, बहुत सारी चीज़ है जो कि bluzelle के बारे में मैं एक ही वीडियो में आपको बता नहीं सकता। तो बहुत सारे वीडियो में बाद में निकालूंगा जिसमें बहुत सारे चीज़ डिटेल्स में होंगी कि इसमें नोड कैसे रन करते हैं, उसमें कैसे काम करता है, उसमें कैसे प्रूफ ऑफ स्टैक काम करता है, उसकी नोड कैसे रन करता है, किस तरह से अंदर में काम हो रहा है, मैं उसके बारे में भी दूसरा कोई एक वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय।